न्यू अपडेट्स आने के बाद Affiliate Commission को लेकर हम में से कुछ लोग कंफ्यूज हैं कि Affiliate Commission एक डॉलर के हिसाब से आएगा या फिर 93 डॉलर के हिसाब से आएगा। मुझे उम्मीद है कि इस पॉइंट को मैक्सिमम लोग काफ़ी अच्छे से समझ चुके हैं और जो लोग नहीं समझ पाए हैं तो ऐसे लोग इस वीडियो को देखने के बाद बहुत ही आसानी से समझ जाएंगे। और हाँ, अगर आपने इस चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए, इससे हमारा मोटिवेशन बढ़ता है। अगर हम Affiliate Commission की बात करें तो Affiliate Commission बहुत ही सिंपल है। प्रीवियस अपडेट के अनुसार, प्रीवियस अपडेट आप सभी को पता होगा जिसके बारे में ऐसा ने खुद इन्फॉर्मेशन दिया हुआ है और हम में से कुछ लोगों ने Affiliate Commission भी जनरेट किया है। प्रीवियस अपडेट क्या है आप सभी को पता है कि अगर हमारे ऑर्गेनाइजेशन में फर्स्ट सेल जनरेट होता है तो फर्स्ट सेल का 100% मिलेगा और फर्स्ट सेल जनरेट होने के बाद फर्स्ट सेल यानी कि डायरेक्ट सेल्स, राइट, तो फर्स्ट डायरेक्ट सेल जनरेट होने के बाद जो सेकेंड थर्ड फोर्थ सेल होगा उसका 25% कमीशन आपको मिलेगा। तो Affiliate Commission अभी भी सेम है, इसमें कोई भी चेंजेस नहीं हुआ है। फ़र्क इतना है कि पहले आपको, पहले जो फाउंडिंग मेंबर की बात करें अगर हम, तो फाउंडिंग मेंबर एक डॉलर पे करते थे तो आपको एक डॉलर के हिसाब से Affiliate Commission जनरेट होता था। और नॉन फाउंडिंग मेंबर की अगर हम बात करें तो 240 पे करते थे तो आपको Affiliate Commission 240 डॉलर के हिसाब से जनरेट होता था। लेकिन अभी फाउंडिंग मेंबर तिरानवे डॉलर यानी कि 93 डॉलर पे करेंगे तो आपको Affiliate Commission 93 डॉलर के हिसाब से जनरेट होगा। और नॉन फाउंडिंग मेंबर की बात करें तो 190 डॉलर पे करेंगे तो 190 डॉलर के हिसाब से Affiliate Commission जनरेट होगा। फर्क इतना है। तो onpassive में आपका Affiliate Commission इस पे डिपेंड करता है कि आपका डायरेक्ट एफिलिएट कितना पे कर रहा है। अगर पहले आपका डायरेक्ट एफिलिएट एक डॉलर पे करता था एज अ फाउंडिंग मेंबर तो आपको Affiliate Commission एक डॉलर के हिसाब से जनरेट होता था। लेकिन अभी अगर आपका डायरेक्ट एफिलिएट तिरानवे डॉलर पे कर रहा है तो आपको Affiliate Commission तिरानवे डॉलर के हिसाब से जनरेट होगा। मतलब आपका डायरेक्ट एफिलिएट जितना पे करेगा उसके हिसाब से आपका Affiliate Commission जनरेट होगा। उम्मीद है कि Affiliate Commission के रिगार्डिंग जो भी आपका कंफ्यूजन रहा होगा वो दूर हो गया होगा और ये पॉइंट आपको बहुत ही आसानी से समझ में आ गई होगी। और Affiliate Commission के रिगार्डिंग इस वीडियो में जो भी इंफॉर्मेशन मैंने आपके साथ शेयर किया है वो ओ कनेक्ट के क्वार्टरली पैकेज के रिगार्डिंग है। इसके अलावा अपकमिंग डेज में जो भी इसमें चेंजेस होंगे, आप सभी जानते हैं कि अपकमिंग डेज में मल्टीपल पैकेजेस उपलब्ध होंगे, कैपेसिटी में भी चेंजेस होंगे। इसके अलावा अदर हमारे जो प्रोडक्ट्स आएंगे, ओ ट्रैकर, ओ डेस्क या कोई भी प्रोडक्ट हो तो उसकी कॉस्ट डिफरेंट रहेगी, कमीशन स्ट्रक्चर डिफरेंट रहेगा। तो उसकी इन्फॉर्मेशन अभी हमारे पास नहीं है। अभी जो हमारे पास इन्फॉर्मेशन है जिसके बारे में ऐसा ने खुद बताया हुआ है वो ओ कनेक्ट के फर्स्ट क्वार्टरली पैकेज की रिगार्डिंग है। तो अपकमिंग डेज में जो भी चेंजेस होंगे उसको हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। और ये एक बिजनेस है फ्रेंड्स, और बिजनेस में चेंजेस हमेशा होते रहते हैं और जो भी चेंजेस होंगे उसको हमें एक्सेप्ट करना पड़ेगा। मतलब कमीशन की रिगार्डिंग, प्रोडक्ट कॉस्ट की रिगार्डिंग, ऑफर, डिस्काउंट या जो कुछ भी आता है onpassive में टाइम टू टाइम होता रहेगा, अपडेट होता रहेगा, चेंजेस होते रहेंगे, ऑफर भी चलता रहेगा, डिस्काउंट जो भी सारी चीज़ें हैं वो onpassive का काम है। onpassive जो हमें प्रोवाइड करेगी उसके हिसाब से हमें देखना है, समझना है, सीखना है और उसके हिसाब से हम सभी को लगातार आगे बढ़ते रहना है। onpassive में जो भी चेंजेस हुए हैं या फिर हो रहे हैं या फिर होंगे, उन सभी को एक्सेप्ट करते हुए हम सभी को लगातार आगे बढ़ते रहना है।